Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज का जो हमारा sql interview क्वेश्चन है वो थोड़ा सा जनरल क्वेश्चन से अलग है। तो जैसे आप लोगों ने देखा है कि इंटरव्यूअर हमसे sql interview राउंड में जनरली पूछता है कि left outer join, right outer join, full outer join, inner join, इनका कैसे आउटपुट आता है। पर आज के इस क्वेश्चन में हमसे जो इंटरव्यूअर है उसने ये पूछा है कि how to explicitly handle null values in inner join, कि NULL वैल्यूज को हम किस तरीके से एक्सप्लिसिटली हैंडल करेंगे INNER JOIN में। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे आज की किस तरीके से INNER JOIN का आउटपुट आता है जब हमारे टेबल में NULL वैल्यूज प्रेजेंट होती है और किस तरीके से NULL वैल्यूज को हैंडल करते हैं उस आउटपुट के अंदर। तो अगर मैं यहाँ आपको एक बार अपना Table Structure दिखाऊं यहाँ पे, तो मेरे पास दो टेबल गिवन है, टेबल ए और टेबल बी। बहुत ही सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड स्ट्रक्चर है। अगर मैं इस क्वेरी को रन करता हूँ तो कुछ ऐसा मेरा ये Table Structure यहाँ पे आ जाता है। इसको मैं थोड़ा सा ड्रैग करके लेके आऊँ तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं मेरे पास दो टेबल्स हैं। एक है ये हमारी टेबल ए, ये हमारी है टेबल ए एंड ये हमारी है टेबल बी। तो यहाँ पे हमारे पास दो टेबल्स गिवन है, दोनों के अंदर सिंगल कॉलम है, कॉलम वन करके उस कॉलम का नाम है। तो अब क्या है, अगर हम इसको देखते हैं टेबल ए के अंदर, तो इसके अंदर कुछ हमारी न्यूमेरिकल वैल्यूज प्रेजेंट है और NULL वैल्यूज यहाँ पे देख सकते हैं NULL वैल्यूज प्रेजेंट है। इसी तरीके से जो हमारी टेबल बी है इसके अंदर भी कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं वन थ्री फोर और कुछ हमारी NULL वैल्यूज यहाँ पे प्रेजेंट है। तो अब जब हम इन दोनों टेबल्स के बीच में INNER JOIN करेंगे टेबल ए और टेबल बी में, तो हम देखते हैं कि किस तरीके से INNER JOIN, सबसे पहले हमें ये देखना है कि INNER JOIN किस तरीके से हैंडल करता है NULL वैल्यूज को। तो यहाँ पे अगर मैं अपनी INNER JOIN की क्वेरी लिखता हूँ, तो एक बार मैं यहाँ पे आप लोगों को क्वेरी लिख देता हूँ सबसे पहले। तो मैं केस वन में अपने INNER JOIN की क्वेरी लिखूंगा, एज सिंपल एज दैट। आप लोगों को पता ही है किस तरीके से हम INNER JOIN लिखते हैं। तो यहाँ पे हमारी टेबल ए हो गई और यहाँ पे हमें क्या करना है, INNER JOIN और टेबल बी के साथ on the basis of, on the basis of table A के कॉलम वन के बेसिस पे, ओके, एंड टेबल बी के कॉलम वन के बेसिस पे। तो अगर मैं इसको एक बार रन करता हूँ अपनी इस क्वेरी को और यहाँ आउटपुट देखता हूँ, तो अब आप देखिए यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को आउटपुट पे थोड़ा सा हम कंसंट्रेट करें तो यहाँ पे आउटपुट में आप देख सकते हैं कि मेरी वैल्यूज़ जो थी वो NULL वैल्यूज़ जो दोनों टेबल्स के अंदर थी वो INNER JOIN में नहीं आई हैं। देखिए आप लोग ये कहेंगे, यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बनता है, अगर इसे हम थोड़ा सा स्ट्रेच करके और सारी क्वेरीज को यहाँ पे रन करते हैं अपने, तो आप लोग ये कहेंगे कि यहाँ पे तो मेरे पास NULL वैल्यू थी, यहाँ पे भी इस टेबल में भी ये टेबल ए थी मेरी और ये जो टेबल थी ये टेबल बी थी। तो आप लोग ये कहेंगे कि भाई मेरे पास तो NULL वैल्यूज थी तो NULL और NULL मैच करके आना चाहिए था। तो ये यहाँ पे आप लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है कि INNER JOIN में हम NULL वैल्यूज़ हमारी INNER JOIN नहीं रिटर्न करता, NULL वैल्यूज़ अननोन और मिसिंग वैल्यूज़ होती हैं। हमसे इंटरव्यूअर कई बार पूछ लेता है कि NULL वैल्यूज़ INNER JOIN के थ्रू रिटर्न होती हैं, तो आप लोगों को बोलना नहीं, नहीं रिटर्न होती। और ये यहाँ पे आपको एविडेंट भी है इस आउटपुट के थ्रू। ये जो हमारा INNER JOIN का आउटपुट आया है, यहाँ से आप देख भी सकते हैं कि NULL वैल्यूज़ हमारी रिटर्न नहीं हुई, जबकि दोनों टेबल्स में प्रेजेंट थी। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, दोनों टेबल्स के अंदर हमारे पास NULL वैल्यूज प्रेजेंट थी, वो वैल्यूज रिटर्न नहीं हुई। NULL और NULL आपस में इक्वल नहीं होता है, इसीलिए वो रिटर्न नहीं होती हैं। तो अब हमें ये तो समझ आ गया कि जो हमारा NULL, अगर हम बात करते हैं NULL equal to NULL, this is, this is not true, this is not true. पर, पर यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठता है कि अब अगर ऐसा सिनेरियो आ जाता है जिसके अंदर हमारे पास इंटरव्यूअर ये पूछ रहा है कि भाई मुझे तो, मुझे तो एक्सप्लिसिटली NULL वैल्यूज़ को हैंडल करना है, यानी मुझे आउटपुट में INNER JOIN के NULL वैल्यूज़ चाहिए। अब इनके, इन सिनेरियोज को किस तरीके से हम डील करेंगे जहाँ पे इंटरव्यूअर ने मेरे से पूछ लिया कि भाई मुझे तो NULL वैल्यूज़ आउटपुट में चाहिए। अब इसके लिए मेरे पास दो केसेस होते हैं और दोनों केसेस के प्रोज एंड कॉन्स मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम NULL वैल्यूज़ को INNER JOIN लगा के भी लेके आ सकते हैं। अब इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अपना केस यहाँ पे हम टू लिखेंगे, जिसके अंदर हम यहाँ पे COALESCE फंक्शन की हेल्प से अपने NULL वैल्यूज़ को रिटर्न करने की कोशिश करेंगे even after applying INNER JOIN। तो हम करेंगे क्या, यहाँ पे सेलेक्ट, मैं क्या करता हूँ एक बार इसको पूरा मैं उठा के ले आता हूँ इसी क्वेरी को, ओके। एंड यहाँ पे क्या करेंगे, COALESCE फंक्शन, जो बेसिकली मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने डिटेल में COALESCE फंक्शन के बारे में बताया है, यहाँ पे फिर बता देता हूँ। COALESCE फंक्शन क्या करता है, फर्स्ट नॉन NULL वैल्यू को रिटर्न कर देता है। ये चेक करता है, जैसे इसको नॉट NULL वैल्यू मिलती है अपनी आर्ग्यूमेंट लिस्ट में, ये उस वैल्यू को रिटर्न कर देता है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे COALESCE फंक्शन को यूज़ कर रहा हूँ। तो जैसे ही उसे कॉलम वन में NULL वैल्यूज़ मिली तो वो क्या करेगा, वो माइनस वन यहाँ पे उसके इन प्लेस लगा देगा या रिटर्न कर देगा। इसी तरीके से हम यहाँ पे कर देंगे इसको, तो जैसे ही टेबल बी के कॉलम वन में उसे NULL वैल्यूज़ मिलेगी, यहाँ पे माइनस वन ले आएगा वो।
और अब अगर मैं इस आउटपुट को कंपेयर करता हूँ, आप देखते हैं क्या आउटपुट आता है, रन करते हैं हम इसको। तो अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूँ, इवन दो इवन दो मैंने यहाँ पे INNER JOIN का यूज़ किया है, पर ड्यू टू COALESCE फंक्शन जो मेरी NULL वैल्यूज़ थी उनको मैंने हैंडल कर लिया using this minus one, and इसकी वजह से क्या हुआ, मेरे आउटपुट में NULL वैल्यूज़ रिटर्न हो गई। तो एक तो ये आंसर हमारा बनता है जो हम इंटरव्यूअर को दे सकते हैं। पर यहाँ पे जो एक कौन सा है या मैं कॉन्सिक्वेंस कहूँ वो ये है कि यहाँ पे, यहाँ पे होगा क्या कि अगर आपने इंडेक्स लिखे हुए होंगे इस कॉलम वन पे तो वो इंडेक्सेस हमारे यूज़ नहीं होते, इंडेक्सेस को ये क्वेरी विल नॉट यूज़, जिसकी वजह से आपके अगर मान लीजिए यहाँ पे तो देखिए बहुत ही मिनिमल रोज़ लिखी हैं, अगर आपका कॉलम्स में काफ़ी ज़्यादा रोज़ हैं तो आप इंडेक्सेस लिखते हैं आपकी क्वेरी के परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए, तो वो इंडेक्सेस ही जब यूज़ नहीं होंगे तो ऐसी क्वेरी लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो आई वुड रिकमेंड आप इस तरीके से क्वेरी को ना लिखें, पर हाँ ये एक सोल्यूशन होता है, इसीलिए मैंने आपको केस टू के थ्रू COALESCE का यूज़ करके किस तरह से सोल्यूशन डिराइव कर सकते हैं वो मैंने आपको बताया। अब, अब केस थ्री को ध्यान से देखिएगा, जो एक्चुअल में इसमें सोल्यूशन होगा, इस सोल्यूशन की हेल्प से आपके इंडेक्सेस भी यूज़ होंगे। तो एक बार हम अपने केस थ्री को डिस्कस करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, एक बार अपने केस थ्री को लिखना हम यहाँ स्टार्ट करते हैं। इसको हम थोड़ा सा पुल करके नीचे ले आते हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे, अपने केस थ्री को यू लिखेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम इसी क्वेरी को उठा के ले आते हैं। ओके, तो इस क्वेरी से देखिए होता क्या है, जब हम सिंपल ऐसे क्वेरी लिखते हैं तो हमारी नॉन NULL वैल्यूज मैच हो रही हैं। ये तो हमने स्टार्टिंग में केस वन के थ्रू देख लिया था कि जब भी हम कुछ भी, जैसे हमने COALESCE नहीं लिखा है अभी यहाँ पे सिंपल INNER JOIN लिखा है दो कॉलम्स के बेसिस पे, तो नॉन NULL वैल्यू सारी कंपेयर हो गई, आउटपुट आ गया, परफेक्ट, गुड। लेकिन, लेकिन अगर आपको NULL वैल्यूज भी यहाँ पे चाहिए तो आपको एक एक्स्ट्रा Condition यहाँ पे मेंशन करनी होगी। अब हम उसको भी लिख देते हैं। तो यहाँ पे हमने ये कर दिया एंड इसके बाद क्या करेंगे, और लिखेंगे हम, या तो ये हमारा ऊपर वाली जो Condition थी फॉर नॉट NULL वैल्यूज, और अब NULL वैल्यूज के लिए Condition कि table A dot col one is null and table B dot col one is null. Okay, तो हम कुछ इस तरीके से Condition लिख देते हैं। अब इसका एडवांटेज ये होता है, यहाँ पे हमारा इंडेक्सेस भी यूज़ होंगे, सब कुछ यूज़ होगा, कोई इसमें इशू नहीं आएँगे। और आउटपुट भी अब हम एक बार इसको रन करके देख लेते हैं, आउटपुट भी इसका हमारा। तो यहाँ पे अगर मैं अपने तीनों सिनारियोज को थोड़ा सा यहाँ समराइज़ करके आप लोगों को बताऊँ तो यहाँ पे क्या था, हमारे तीन केसेस थे। तो केस वन में क्या था, सिंपली हमने क्या किया, INNER JOIN को हमने सिंपली यूज़ किया था। और आप लोगों को पता है INNER JOIN जो होता है वहाँ पे हमारी जो वैल-, NULL वैल्यूज होती है वो रिटर्न नहीं होती, क्योंकि null not equal to null, इस वजह से जो हमारे नॉन NULL वैल्यूज थी वो रिटर्न होके यहाँ पे आ गई थी।
That was case one. Okay, non values होगी, that was case one. Case two में क्या किया था हमने, हमने अपने COALESCE फंक्शन को यूज़ करने की कोशिश की। हमने यहाँ पे अपने COALESCE फंक्शन को यूज़ करने की कोशिश की एंड COALESCE फंक्शन का एडवांटेज ये हुआ, देखिए फ्रेंड्स COALESCE फंक्शन का एडवांटेज ये हुआ कि हमारी जो NULL वैल्यूज़ थी उनको हमने हैंडल कर लिया, वो INNER JOIN होने के बावजूद भी रिटर्न होने लग गई NULL वैल्यूज़ यहाँ पे। पर जो एक प्रॉब्लम आई वो थी हम इंडेक्सेस यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते थे। अभी के केस में तो नहीं हमने इंडेक्सेस लिखे हुए, पर अगर आपके पास मिलियंस ऑफ रोज होती है तो आप इंडेक्सेस लिखते हो उन कॉलम्स पे ताकि आपकी क्वेरी की परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज हो सके, तो वो इंडेक्सेस यूज़ नहीं हो रहे थे। तो इसी के लिए केस थ्री हमें लिखना पड़ा, जिसके अंदर हमने एक एक्स्ट्रा Condition और के बाद लिख दी। उससे क्या हुआ, हमारे इंडेक्सेस भी यूज हो सके एंड हमारा आउटपुट भी प्रॉपर आ सका। हमारा आउटपुट भी प्रॉपर, जो हमें NULL values plus INNER JOIN का आउटपुट लाना था, NULL values plus INNER JOIN का जो आउटपुट लाना था वो भी हम यहाँ रिटर्न कर पाए। तो ऑल इन ऑल मैं कहूँगा जो हम आउटपुट अपने इंटरव्यूअर को बताएंगे वो इस तरीके से, जैसे हमने केस थ्री में क्वेरी लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं, इस तरीके से हम अपनी यहाँ पे क्वेरीज को लिख देंगे केस थ्री की तरह। तो मुझे उम्मीद है ये आप लोगों को क्वेरी सिनेरियोज जितने हमने डिस्कस करे हैं वो समझ आए होंगे। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे share करें। एंड फ्रेंड्स प्लीज़ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए। इस तरीके की क्वालिटी वीडियोस हम डिलीवर करने की कोशिश फ्यूचर में करते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।